तो सुना आपने, ये कितने क्रिस्पी चिप्स हैं? तो आज हम बनाने वाले हैं झटपट बनने वाले आलू के चिप्स, जिन्हें आपको धूप में भी सुखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब मर्ज़ी हो तब आप इन्हें बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देरी किस बात की, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इंस्टेंट चिप्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं तीन बड़े साइज़ के कच्चे आलू। चिप्स के लिए हमेशा कोशिश करें बड़े साइज़ का आलू हो। आलूओं को हमने छील लिया है, अच्छे से धो लिया है। अब हम यहाँ पर लेंगे चिप्स काटने वाली मशीन। तो आपके पास जो भी मशीन हो आप वो ले सकते हैं। आप यहाँ पर चाहे तो प्लेन वाले चिप्स भी बना सकते हैं या इसी ट्रिक से आप जो लाइनिंग वाले चिप्स होते हैं ना, डिज़ाइन वाले, वो भी बना सकते हैं। तो फिलहाल मैं प्लेन वाले चिप्स बना रही हूँ। तो लीजिए मैंने आलू को इस तरह से काट लिया है और आप देख सकते हैं जितना पतला आलू कटेगा ना, उतने ही बढ़िया आपके चिप्स बनेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना पतला है। अगर मैं हथेली पर रख रही हूँ तो एकदम ट्रांसपेरेंसी इसमें दिख रही है, हथेली आर पार इसमें नज़र आ रही है। अब हम क्या करेंगे, इसका हम स्टार्च अलग करेंगे। स्टार्च की वजह से आलू आपके सॉफ्ट पड़ जाएँगे, क्रिस्पी नहीं होंगे। स्टार्च अलग करने के लिए आपको इनको कम से कम चार बार पानी से वॉश करना होगा। जितने अच्छे से आप इनको वॉश कर लेंगे, इनमें स्टार्च नहीं रहेगा, उतने ही बढ़िया हमारी सुपर क्रिस्पी चिप्स बनेंगी। तो मैंने इसको करीब चार बार पानी से वॉश कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम डालेंगे ठंडा पानी, यानी कि फ्रिज का ठंडा पानी, और थोड़े से हम डालेंगे आइस क्यूब। अगर आप ये ट्रिक कर लेती हैं तो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आपकी चिप्स बहुत ही क्रिस्पी बनेंगी। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहती तो आप इन चिप्स को लेकर के फ्रीज़र में रख दीजिए, फ्रिज में नहीं, फ्रीज़र में रख दीजिए कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए, ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो फिलहाल तो मैं इसको ढक करके ऐसे ही पंद्रह बीस मिनट के लिए ढक करके रख देती हूँ, जब तक कि आइस क्यूब अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती। तो मुझे पंद्रह बीस मिनट हो चुके हैं और सारे आइस क्यूब मेल्ट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं ये हल्की सी तिरछी हो गई हैं, यानी कि टेढ़ी सी हो गई हैं, क्योंकि ये बहुत ही टाइट पड़ चुकी हैं। तो इस ट्रिक से बहुत बढ़िया चिप्स बनती हैं। अब हम क्या करेंगे, इनका पानी निकाल देंगे। यहाँ पर मैंने कॉटन का कपड़ा बिछा दिया है और इनमें हम सभी चिप्स को अच्छे से फैला देते हैं। यहाँ हमें सुखाना नहीं है, हमें सिर्फ इनका पानी अलग करना है, क्योंकि अभी ये काफ़ी गीली हैं, इनमें पानी है तो ये पानी एब्जॉर्ब हो जाना चाहिए। आप चाहे तो डायरेक्टली एक एक चिप्स को कपड़े की मदद से पोंछ भी सकते हैं, ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। बट मैं इस तरह से फैला देती हूँ तो पंद्रह बीस मिनट में ही कपड़े ने सारी चिप्स का पानी एब्जॉर्ब कर लिया है और ये एकदम ड्राई हो गई हैं। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने एक मोटे तल की कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। जब तेल खूब अच्छे से गर्म हो जाए, यहाँ पर बहुत अच्छे से तेल का गर्म होना ज़रूरी है, तब हम अपनी चिप्स को डालेंगे और फ्लेम को बिल्कुल हाई रखना है। यहाँ पर यह बात याद रखिए, अगर आपने धीमा कर लिया तो ये तेल को एब्जॉर्ब कर लेंगी और क्रिस्पी भी नहीं होंगी। तो बिल्कुल हाई फ्लेम पर अब इनको हम अच्छे से सुनहरा होने तक तलेंगे। तो टोटल इनमें करीब आपको तीन से चार मिनट का समय लग जाता है। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेती हैं क्योंकि ये बहुत ही पतली चिप्स होती हैं। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर में इनका कलर एकदम चेंज हो गया है और एकदम सुनहरी सी ये दिखने लगी हैं। बस अब हम इनको निकाल लेते हैं। तो आप इनको अलग किसी टिश्यू पेपर में या किसी भी पेपर में निकाल लीजिए ताकि इनका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। तो इसी तरह से हम और भी चिप्स बना करके तैयार कर लेंगे। तो इनको भी हम बिल्कुल लाइट सुनहरा होने तक फ्राई करेंगे। तो लीजिए, चिप्स हमारी जो है तल चुकी हैं, इनको हम ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद ये जो चिप्स हैं काफ़ी क्रिस्पी हो गई हैं।
दिखाती हूँ।
तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी चिप्स बनी है। तो इस तरह से आप भी इंस्टेंट चिप्स बना करके तैयार कर सकते हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है।
दिखा देती हूँ।
तो हमारी चिप्स तो बन गई हैं, अब आपके ऊपर है कि आप किस तरह से चिप्स खाना पसंद करते हैं। ये तो हो गई हमारी प्लेन चिप्स जो कि नॉर्मली छोटे बच्चों के लिए आप लोग लाते होंगे। इसमें आप सिर्फ नमक मिलाइए और आपकी चिप्स बन करके तैयार। अब आप चाहें तो यहाँ पर कुछ मसाले भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे आप इसमें चाहे तो चाट मसाला डाल सकते हैं या ऑनियन पाउडर हो आपके पास, टोमेटो पाउडर हो, जो भी आपके पास हो, कोई सीजनिंग रखी हो वो भी आप डाल सकते हैं। तो फ़िलहाल मैंने यहाँ पर नमक डाला है और थोड़ा सा हम लाल मिर्च डाल देते हैं। तो लीजिए, हमारी बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी चिप्स बनकर के तैयार हो गई हैं। जब मर्जी हो फटाफट से इनको बनाइए और इनका एंजॉय करिए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.